बिहार के nalanda से आई खबर, 500 छात्राओं के बीच अकेला छात्र। जानिए परीक्षा केंद्र में फिर क्या हुआ। अक्सर परीक्षा केंद्र में नकल करने की खबरें तो आपने बहुत सुनी होंगी, और जब बात बिहार की हो तो फिर बात ही क्या। बिहार की परीक्षाओं के वीडियो अक्सर सामने आते रहते हैं जो लोगों को हैरत में डाल देते हैं। लोग सोचने पर मजबूर हो जाते हैं कि ये परीक्षा है या मजाक। लेकिन अब जो खबर सामने आई है उसे सुनकर आपको विश्वास नहीं होगा, क्योंकि ये मामला कुछ हटके है। बिहार के nalanda में बिहार बोर्ड की इंटरमीडिएट परीक्षा में पहले दिन परीक्षार्थी मनीष शंकर बड़ी मुसीबत में पड़ गया। बिहार शरीफ के अल्लामा इकबाल कॉलेज के छात्र मनीष शंकर का इंटर परीक्षा का केंद्र brilliant school में पड़ा। ये स्कूल सिर्फ छात्राओं के लिए निर्धारित परीक्षा केंद्र था। मनीष को एडमिट कार्ड के अनुसार इस केंद्र पर परीक्षा देनी थी। वो केंद्र के अंदर प्रवेश तो कर गया, लेकिन परिसर में 499 छात्राओं के बीच खुद को अकेला पाकर अपने होश खो बैठा। बताया जा रहा है कि स्कूल प्रशासन ने आनन फानन में छात्र को उपचार मुहैया कराई और बेहतर इलाज के लिए सदर अस्पताल भेजा। इसके बाद उसके परिजनों को सूचित किया गया। परिजनों के पहुंचने पर जो बच्चे ने वजह बताई उसे सुनकर सब चौंक गए। बता दें कि बिहार में बोर्ड एग्जाम शुरू हो गए हैं और बुधवार को 12वीं की कक्षा का एक छात्र 500 छात्राओं के बीच परीक्षा हॉल में खुद को अकेला पाकर हड़बड़ा गया। बताया गया कि लड़का नर्वस होने की वजह से बेहोश हो गया। छात्र की पहचान 17 वर्षीय मनीष शंकर प्रसाद के रूप में हुई है। छात्र ब्रिलियंट कॉन्वेंट स्कूल सुंदरगढ़ में मैथ का पेपर देने गया था। छात्र के रिश्तेदारों ने दावा किया है मनीष शंकर प्रसाद परीक्षा केंद्र में एकमात्र पुरुष Student था। जब उसने इतनी बड़ी संख्या में छात्राओं को देखा तो वह घबरा गया और फर्श पर बेहोश होकर गिर पड़ा और उसको बुखार भी आ गया। छात्र के पिता सच्चिदानंद प्रसाद ने कहा कि स्कूल प्रशासन ने उसकी मदद की और उसे इलाज के लिए सदर अस्पताल में भर्ती कराया। कुछ घंटे बाद उसे छोड़ा गया। इस मामले में छात्र के बुआ ने कहा कि परीक्षा केंद्र में 500 से ज्यादा ही छात्राएं मौजूद थी। स्कूल प्रशासन ने बड़ी संख्या में लड़कियों से घिरे स्कूल के मुख्य हॉल में मेरे भतीजे को सीट दी। बड़ी संख्याओं में लड़कियों को देखकर मनीष थोड़ा घबरा गया और बेहोश हो गया। जाहिर है कि बिहार में बुधवार को इंटरमीडिएट की परीक्षा शुरू हो गई है। इस बीच सीएम नीतीश कुमार के गृह जिला nalanda के परीक्षा केंद्र का दरवाजा बंद होने के कारण छात्राएं जान जोखिम में डालकर परीक्षा केंद्र के अंदर एंट्री मारती हुई नजर आईं। बीते दिन इसके फोटो वीडियो खूब वायरल हुए। बताया जाता है कि लड़कियां कॉलेज में देर से पहुंची और इसलिए उन्हें गेट के बाहर रोका गया, जिसके बाद लड़कियों ने ये कदम उठाया। तो वहीं स्कूल प्रशासन का कहना है कि शायद ये नाम गलती से चढ़ गया हो गया, थोड़ा जांच का विषय है। अभी के लिए फिलहाल इतना ही। खबरों में बने रहने के लिए देखते रहिए वनइंडिया हिंदी।